हेलो दोस्तों, stock analysis में आप सभी को दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Tata consumer product limited share के बारे में। तो आज के दिन की अगर बात करें तो इसमें थोड़ा सा पॉजिटिविटी देखने को मिला है और उसी के साथ ही साथ कंपनी की Q3 का रिजल्ट पेश हो चुका है और कंपनी का Q3 के रिजल्ट में कुछ यहाँ पर नेगेटिविटी हमें देखने को मिल रहा है और इसी के चलते आगे की ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक के अंदर क्या कुछ देखने को मिल सकता है और इन्वेस्टर को क्या परेशानी झेलने को पड़ सकता है, तो आज के वीडियो में दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखते रहेगा और उसी के साथ ही आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल ऑप्शन जरूर हिट कर लीजिए और साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर लीजिए, साथ में एक कुछ कमेंट कर दीजिए दोस्तों। चले यहाँ पे सबसे पहले इसका प्राइस एक्शन की बात कर लेते हैं। तो आज के दिन पे स्टॉक जहाँ पर ओपन हुआ था थोड़ा सा नीचे गया, फिर एक दोबारा एक लो बनाया, फिर उसके बाद स्टॉक कंसोलिडेशन करके उसी के आजू बाजू आ चुका है। स्टॉक एक रेंज के अंदर ट्रेड करता हुआ देखने को मिला है। वहीं पिछले पाँच दिन की बात कर लेते हैं तो पाँच तो देखिए दोस्तों फाइव परसेंट का रिटर्न और यहाँ पे स्टॉक का चार्ट स्लोली स्लोली करके अप आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो एक महीने के अंदर बात करें तो सेम ही सिनेरियो है दोस्तों, सिक्स परसेंट के आसपास यहाँ पे रिटर्न देखने को मिला है और पिछले छः महीने के अंदर स्टॉक तो बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न दिया है, फोर्टी परसेंट के अराउंड स्टॉक के अंदर उछाल आता हुआ देखने को मिला है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ की, फिर इसके बाद स्टॉक के अंदर होने वाले एक्टिविटी के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर फाइनेंशियली अगर बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में दोस्तों आप देख सकते हैं फिलहाल की क्वार्टर में कंपनी की सेल्स में इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। पहले की क्वार्टर से कंपनी का सेल्स बढ़ा है और उसके बाद यहाँ पर एक्सपेंसेस की बात करें तो जाहिर बात है दोस्तों सेल्स अगर इंक्रीजमेंट होगा तो एक्सपेंसेस भी उसी के साथ ही बढ़ेगा, तो एक्सपेंसेस इंक्रीजमेंट हुआ है। और ओपीएम कंपनी का यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट देखने को मिला है इसी के क्वार्टर में। लेकिन अगर यहाँ पे आप देखिएगा कंपनी की नेट प्रॉफिट में बहुत ही बड़ा downfall देखने को मिला है। पिछले क्वार्टर में 364 करोड़ का सेल्स क्या प्रॉफिट किया था, लेकिन फिलहाल के क्वार्टर में बहुत ही ज़्यादा डाउन देखने को मिला है प्रॉफिट में। तो यहाँ पे ऐसा क्यों हुआ है और उससे पहले आप देखिएगा पिछले वाले क्वार्टर में दिसंबर यानी कि पिछले साल के क्वार्टर में दिसंबर महीने में आप देखिएगा यहाँ पे सेल्स जो है वो डाउन था अभी के क्वार्टर से, लेकिन प्रॉफिट में आप देखिएगा 364 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था और उससे भी कहीं ज़्यादा यहाँ पर नीचे डाउन आया है कंपनी के प्रॉफिट में। तो इसी के चलते हो सकता है कल की ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक के अंदर पिटाई देखने को मिल सकता है। और ऐसा क्यों हुआ है यहाँ पे आप देखिएगा क्यों हुआ है दोस्तों, अदर इनकम की वजह से। देखिए अदर इनकम पे कितना लॉस किया है कंपनी, तो एक्सपोनेंशियल आइटम से कंपनी को 92 करोड़ का लॉस हुआ है। और ऐसा नहीं दोस्तों पहले भी कंपनी को हुआ है, लेकिन अदर इनकम जो है वो इसी वाले फिगर को बचा लेता था, लेकिन फ़िलहाल की क्वार्टर में एक बड़ा लॉस हुआ है कंपनी को नाइन्टी नाइन्टी टू करोड़ का। और अदर इनकम यहाँ पे जो बनता था दोस्तों, पहले नाइन्टी नाइन्टी करोड़ का बनता था, फिर फिर फिफ्टीन करोड़ का यहाँ पर लॉस करता था, तो कुल मिलाकर बचता था seventy five crore, fifty three crore, forty nine crore. तो इसी ख्याल के अंदर दोस्तों यहाँ पर कंपनी ने एक बड़ा लॉस किया है, जिसके चलते नेट प्रॉफिट की फिगर में इतना डाउन देखने को मिला है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, ऐसा नहीं कि दोस्तों स्टॉक खराब है, स्टॉक अच्छा है, सेल्स कंपनी का बड़ा है, जाहिर सी बात है दोस्तों आगे आगे आने वाले क्वार्टर में फिर से कंपनी अच्छा प्रॉफिट कर सकता है। और यहाँ पर इसी पॉइंट की वजह से कंपनी को लॉस हुआ है, और ऐसा नहीं कि हर बार लॉस होगा, पहले पहले भी आप देखिएगा पहले बहुत ही अच्छा अच्छा प्रॉफिट कर रहा था और थोड़ा बहुत यहाँ पर लॉस कर रहा था, जो कि यहाँ पर इक्वल हो जाता था, लेकिन फिलहाल की क्वार्टर में इसी के वजह से एक बड़ा लॉस हुआ है कंपनी को। तो यहाँ पर इसी फिगर में नेट प्रॉफिट की फिगर में इतना ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है। तो इसी के लिए शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक के अंदर बिकवाली आ सकता है, पिटाई हो सकता है, क्योंकि स्टॉक रिजल्ट को लेकर काफ़ी अच्छा खासा बाउंस बैक देखा चुका है। और यहाँ पर दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस में भी कंपनी के अंदर बहुत ही ज़्यादा गिरावट आया है। कुल मिलाकर सिक्सटी करोड़ का यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिला है पिछले क्वार्टर से, और ईयर ऑन ईयर बेसिस में भी बहुत ही बड़ा डाउन आया है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों अगर इसमें प्रॉफिट बुकिंग होता है तो कल के ट्रेडिंग सेशन में कुछ माहौल इसमें बन सकता है, सेलिंग का प्रेशर इसमें क्रिएट हो सकता है, लेकिन तेज़ी बनता है तो कहीं ना कहीं छोटा मोटा तेज़ी इसमें होगा, फिर इसमें गिरावट आ सकता है, क्योंकि क्वार्टरली रिजल्ट में कंपनी को यहाँ पर नेट प्रॉफिट में कुछ डिफरेंस देखने को मिल रहा है दोस्तों। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप देखिएगा एफ I I का जितना होल्डिंग था थोड़ा सा डिक्रीजमेंट हुआ है, और साथ ही साथ डी I I का भी कुछ होल्डिंग यहाँ पे डिक्रीजमेंट हुआ है, और पब्लिक का होल्डिंग इसमें बढ़ा है, और उसी के साथ ही प्रमोटर का होल्डिंग भी थोड़ा सा यहाँ पे डाउन आया है। तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक के अंदर क्या हो सकता है तो कमेंट में आप लिखना चाहो तो लिखिएगा दोस्तों, और साथ में वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।